हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे होंगे। ChinuGungun Ki Rasoi में आप सभी का स्वागत है। आज हम बना रहे हैं मुरमुरों का नाश्ता। इसके लिए मैंने लिए हैं मुरमुरे, जिनकी हम भेलपुरी बना के खाते हैं। ये वही मुरमुरे हैं और इनको मैंने भिगो दिया है पानी में। पानी में भिगोने के बाद इनको रख दूंगी मैं साइड में थोड़ी देर के लिए। ये देखो, भीग भीगने दूंगी थोड़ी देर के लिए। जब तक हम इसके छौंकन के लिए प्याज, मिर्ची, टमाटर काट लेते हैं। इसके लिए मैंने लिया है एक प्याज, एक हरी मिर्ची और दो टमाटर। प्याज को मैं बारीक बारीक चॉप कर लूँगी। इस तरह से मैं इसको हाथ से ही बिल्कुल बारीक बारीक काट काट लूँगी। ये नाश्ता हमारा झटपट बनके तैयार हो जाता है। जैसे ही बच्चों को छोटी मोटी भूख लगती है तो हम इस तरह से नाश्ता बना सकते हैं बच्चों को झटपट। कई बार हमारे पास जैसे पोहे भी ख़त्म हो गए, सब कुछ ख़त्म हो गया, तो हम क्या करें, तो मुरमुरे पड़े हैं तो हम फटाफट बच्चों को इस तरह से नाश्ता बना सकते हैं। बच्चों को छोटी मोटी भूख लगे तो हम फट से, ये पाँच मिनट में बनने वाला नाश्ता है। और हरी मिर्ची भी मेरी कट गई है और अब हरी इनको काटने के बाद मैंने एक जगह ही काट लिया है। और इनको काटने के बाद मैं काट लूँगी टमाटर। टमाटर को भी इस तरह से मैं दो पीस करके बारीक बारीक काट लूँगी। मुरमुरे की भेलपुरी के अलावा भी हम खूब यूज में ले सकते हैं। टमाटर भी मेरे कट गया है और अब हमारे ये मुरमुरे हैं जो भीग चुके हैं और अब हम इनको निकाल लेंगे। इस तरह से देखो, निचोड़ने के बाद में ये वापस वैसे ही खिल जाते हैं, ऐसे मिक्स नहीं होते हैं। आप देख सकते हैं कि मुरमुरे देखो आप निचोड़ोगे और वैसे देखो वैसे की वैसे हो जाएंगे। इस तरह से हम मुरमुरों को सबको निकाल लेंगे, निचोड़ निचोड़ के इनका पानी सारा निकाल देंगे। और इस प्लेट में मैंने सारे निकाल लिए हैं, आप देख सकते हैं ये खिले खिले हो गए हैं। और अब मैंने एक कढ़ाई में तेल डाल दूंगी, तेल को गर्म होने के लिए रख दूंगी। जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा मैं इसमें डाल दूंगी राई। इसमें डालूंगी राई। राई के बाद बाद डालूंगी जो प्याज और मिर्ची मैंने काट के रखे थे वो मैं डाल दूंगी और थोड़ी सी डालूंगी इसमें हींग और इनको अच्छी तरह से मिक्स करके मिक्स करूंगी और इनको थोड़ी देर के लिए फ्राई होने दूंगी। जैसे ही गोल्डन फ्राई होने तक हम इनको चलाते रहेंगे। इस तरह से हमें इनको पकाते रहना है थोड़ी देर के लिए। मैंने इसमें जीरा नहीं डाला है, सिर्फ और सिर्फ राई डाली है। और अब इसको पकने के बाद मैं डाल दूंगी इसमें कड़ी पत्ता। हम इनको मीठा नीम भी कहते हैं, कड़ी पत्ते भी कहते हैं। मैंने इसमें डाल दिया है कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ते की खुशबू बहुत अच्छी आती है। कड़ी पत्ते को हम पोहे में भी यूज में लेते हैं, उसमें भी बहुत अच्छी लगती है और इस नाश्ते में भी कड़ी पत्ते की खुशबू बहुत अच्छी आती है। और ये मसाला हम हमारे गोल्डन फ्राई हो गए हैं प्याज प्याज और मिर्ची। अब मैं डाल दूंगी टमाटर जो मैंने काट के रखे थे, उनको भी मैं थोड़ी देर के लिए फ्राई होने होने दूंगी। थोड़ी देर जैसे ही ये पकेंगे मैं इसमें डालूंगी मसाला। हम बेसिक मसाला ही यूज में लेंगे। इसमें डाला है मैंने मिर्ची, धनिया और हल्दी और मैं डाल दूंगी इसमें नमक। नमक डालने के बाद हम इसको फिर से मसाले को पकाएंगे, अच्छी तरह से चलाते हुए मसाले को पका लेंगे।
ये नाश्ता हमारा झटपट तैयार हो, होने वाला है। मसाले को मैंने पका लिया है। इस तरह से हम अच्छी तरह से चलाते हुए ये देख रहे हैं, जब तक तेल नहीं आ जाए ऊपर, मसाले में जाली नहीं पड़ जाए, जब तक हमें इसको चलाते रहना है। मसाले में बिल्कुल जाली पड़ जाती है। इस तरह से हमें पता चल जाता है कि मसाला पक चुका है। और अब मैंने ये मुरमुरे जो निकाले थे, इनको भी मैंने इसमें डाल दिया है और इनको भी मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। अच्छी तरह हमें चलाते रहना है कि जब तक कि मसाला सब में मिक्स नहीं हो जाए और गैस को हमें हमें कम रखना है। मीडियम फ्लेम गैस पे ही और हमें इनको चलाते रहना है, पकाते रहना है अच्छी तरह से। और ये देखो मुरमुरे हमारे बनके तैयार हैं और आप कलर देख सकते हो और मुरमुरे भी आप देख सकते हो कि एक एक खिले हुए हैं। इस तरह नहीं है कि पानी हमने डाल दिया तो वो ऐसे घुड़े घुड़े हो गए हो या मिक्स हो गए हो, इस तरह से नहीं होते हैं। और हम डाल देंगे इसमें ऊपर से नींबू। मैंने इसमें नींबू डाल दिया है। नींबू से इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। और हम फिर इसमें मिक्स इसको मिक्स करेंगे नींबू डालने के बाद। और आप देख लो, देख सकते हो हमारा नाश्ता झटपट बनके तैयार है। दिखने में भी कितना अच्छा लग रहा है। और इस नाश्ते को बच्चे भी खूब पसंद करते हैं। अब हमारा टाइम है सर्व करने का और मैं अब प्लेट में इनको निकाल लूँगी। आप देख सकते हो दिखने में कितना खूबसूरत लगता, लग रहा है और इस तरह का नाश्ता आप झटपट बनाकर दे सकते हो बच्चों को।